वृश्चिक राशि अर्थात अंग्रेजी में कहे स्कॉर्पियो। सर्वप्रथम एक चीज़ समझिए, मंत्रों का प्रभाव जीवन पे पड़ता है, लेकिन पड़ता कैसे है वो? डायरेक्ट आप पे भी, आपके जीवन पे भी और साथ ही साथ आपके ग्रह नक्षत्र पे भी। आप जब भी पैदा होते हैं या पैदा हुए हैं, उस समय उस समय, उस काल के अनुसार आपकी एक राशि होती है और उस राशि का प्रभाव ग्रह बाधा के रूप में आपके जीवन में पड़ता है। यही कारण है कि व्यक्ति एस्ट्रोलॉजी का प्रयोग करता है। एस्ट्रोलॉजी या यूँ कहें आध्यात्म, दोनों एक ही है। अगर हम जब भी मंत्रों का उपयोग करते हैं तो उसका लिंक कहीं ना कहीं एस्ट्रोलॉजी से है। उसी तर्क पर अगर आप वृश्चिक राशि में पैदा हुए हैं तो आपको ओम नारायणाय सुसिंहाय नमः का जप करना चाहिए। इसके पीछे कारण है क्योंकि कई बार अगर आप वृश्चिक राशि में हैं तो परिस्थिति आपके अनुकूल नहीं होती है, या यूँ कहें आप संतुष्ट नहीं होते हैं। इससे आपको बीमारी भी आ सकती है। और वृश्चिक राशि में खास करके रिलेशनशिप के प्रॉब्लम्स कई बार रहते हैं, लेकिन हाँ, इनका सेंस ऑफ ह्यूमर कमाल का होता है। तो आपके जीवन में अगर कोई परेशानी है, बाधाएं हैं, रिलेशनशिप में परेशानी है, धन धान्य की वृद्धि ना हो रही हो, पैसे की प्रॉब्लम है, हर तरह की बाधाओं का शमन करने के लिए आप इस मंत्र का जप करें। इसका प्रभाव आपके राशि में पड़ेगा। जो प्रतिकूल ग्रह होंगे राशि में, उनको अनुकूल बनाएगा ये मंत्र और उसका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्रभाव आपके जीवन में पड़ेगा। अगर आप कोई अन्य साधनाएं करना चाहते हैं तब भी आप अपने राशि अनुसार मंत्रों का जाप करें। इससे आपको शीघ्र सफलता प्राप्त होगी और हर बाधाएं दूर होंगी।